शायद ही कोई लेडीज़ होगी जिसे लंबे और खूबसूरत बाल पसंद नहीं होंगे, लेकिन बिजी लाइफस्टाइल के कारण कई बार हमें अपने बालों का इस तरीके से ख्याल नहीं रख पाते हैं, जिस कारण वे कमज़ोर और बेजान होने लगते हैं। अगर आप भी बाल झड़ने, टूटने और उनकी कम ग्रोथ की समस्या से परेशान हैं तो आज मैं आपके लिए एक बेहतरीन रेमेडी लेकर आई हूँ, जिसके इस्तेमाल से आपके डैमेज हेयर रिपेयर होना शुरू हो जाएंगे। अगर दो मुँहे बालों की प्रॉब्लम है वो सॉल्व होगी, साथ ही साथ आपके जो बाल जड़ से निकल कर आ रहे हैं तो आपके बाल जड़ से मजबूत भी होंगे और साथ ही साथ आपके बाल ग्रो भी होंगे और आपके बालों का झड़ना जो है पूरी तरीके से रुक जाएगा। अगर गंजापन होने लगा है तो आपके वहाँ पर बेबी हेयर आना शुरू हो जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, इस रेमेडी को बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो ही इंग्रेडिएंट का यूज़ किया है, लेकिन जो इंग्रेडिएंट हमने लिए हैं वो आपके स्कैल्प के लिए, आपके बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़्यादा फ़ायदेमंद है।
जिस चीज़ का हम इस्तेमाल करेंगे वो है चिया सीड्स। अगर आपने चिया सीड्स का इस्तेमाल नहीं करा है तो एक बार आप अपने बालों के लिए करके देखिए, क्योंकि इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें पाई जाती हैं जो आपके बालों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, आपके स्कैल्प को हेल्दी बनाते हैं और आपके बालों को हेल्दी बनाते हैं। चिया सीड्स में होता है protein, magnesium, zinc, vitamin C, vitamin E, vitamin A, phosphorus, copper, omega three fatty acid जो कि आपके बालों को खूबसूरत बनाते हैं। हर लेडीज़ चाहती है उसके बाल लंबे हों, काले हों, घने हों, तो उसके लिए आपको करना क्या है, एक बाउल ले लेना है और दो चम्मच उसमें चिया सीड को ऐड कर देना है, जिस तरीके से मैं ऐड कर रही हूँ। अब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। आप तकरीबन एक कटोरी से ज़्यादा जो है पानी इसमें ऐड कर दीजिए। मैं तो यहाँ पर धीरे धीरे करके ही ऐड कर रही हूँ, आप इसको जो है एक बार में ही ऐड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इस चिया सीड्स में नौ तरह के एसेंशियल ऑयल होते हैं, अमीनो एसिड होते हैं जो कि बालों को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। साथ ही साथ आपके बालों का पतलापन जो होता है वो ख़त्म कर देते हैं, आपके बा, बालों में जो है वॉल्यूम को ऐड करते हैं। बालों की झड़ने की समस्या तो हर दूसरे तीसरे व्यक्ति में देखने को मिलती है, तो ये उसको भी सॉल्व करते हैं। ये आपके बालों को हाइड्रेटेड रखते हैं, साथ ही साथ आपके बालों को ड्राई नहीं होने देते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर आपने ये चिया सीड इस्तेमाल नहीं करे हैं बालों के लिए तो आप एक बार यूज़ करके देखिए। आपको हफ्ते में सिर्फ एक बार यूज़ करना है और इसका रिज़ल्ट जो है वो आपको एक बार में ही दिखने लगेगा। तो हम इस हमने इसमें पानी ऐड कर लिया है। अब हम इसको overnight के लिए सोक करने के लिए रख देंगे। आप जब इसको सोक करने के लिए रखें तो आप इसको किसी चीज़ से ढककर ही रखें। जब आप नेक्स्ट डे उठेंगे तो आपको ये काफ़ी फूले हुए नज़र आने लगेंगे। तो हमें इसका बनाना है पेस्ट, ताकि ये इजीली हमारे बालों में अप्लाई हो सके। मैं इसको थोड़ा सा पतला बनाऊंगी। अगर आप Thick बनाना चाहते हैं तो आप इसमें कुछ भी ऐड मत करिए। आपको बस करना क्या है, आपको जार लेना है और ये जार में ही आपको ये जो चिया सीड्स हैं वो आपको ऐड कर देने हैं, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ। अगर आप Thick पेस्ट बनाना चाहते हैं, अगर आप मेरी तरह थोड़ा सा पतला बनाना चाहते हैं तो मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा रॉ मिल्क। रॉ मिल्क में ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो हमारे बालों का गंजापन रोकते हैं, हमारे बालों की ड्राइनेस को ख़त्म करते हैं, हमारे बालों में शाइन ऐड करते हैं, हमारी जो बालों की ग्रोथ है उसको इम्प्रूव करते हैं, बालों का झड़ना रोकते हैं। तो मैंने यहाँ पर तीन से चार चम्मच जो है रॉ मिल्क ऐड किया है। अब मैं इसको अच्छे से पीस लूँगी। अगर आप रॉ मिल्क ऐड नहीं करना चाहते तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, लेकिन उसकी जगह आपको पानी ऐड नहीं करना है। तो अब मैं इसको एक बाउल में ही ट्रांसफ़र कर लूँगी और ये अब हमारा जो रेमेडी है वो बनकर तैयार हो गया है। ये हमारे बालों के लिए इतना पावरफुल है। इसके बाद आपको अपने बालों में कोई भी रेमेडी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन आपको वीक में ये एक बार अप्लाई करना है, तभी आपके अपने बालों में जो है रिजल्ट दिखाई देगा। लेकिन जब आप एक बार लगाएंगे तो एक ही बार में आपको जो है काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे। तो इसकी एप्लीकेशन कैसे करनी है, आप अच्छे से अपने बालों को कॉम कर लीजिए और उसके बाद जो है मैं यहाँ पर कॉटन बॉल की मदद से अप्लाई कर रही हूँ, क्योंकि मैंने थोड़ा सा पतला बनाया है तो फिर थोड़ा सा इस हाथ से तो लग नहीं पाएगा, ना ही स्प्रे बॉटल से लग पाएगा। तो यहाँ पर मैं कॉटन बॉल की मदद से जो है अपने स्कैल्प में लगाती जाऊंगी। अगर आप इसमें मिल्क का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तो ये जाहिर सी बात है थोड़ा सा गाढ़ा बनेगा, तो आप अच्छे से अपने बालों में अप्लाई कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात तो यही है, आप अपनी स्किन पे भी अप्लाई कर सकते हैं। ये स्किन के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, ड्राइनेस को दूर करता है और आपके चेहरे पे बहुत ही प्यारा सा ग्लो लेकर आता है। खैर, हम यहाँ पर बालों के लिए यूज़ कर रहे हैं, तो आप अच्छे से जो है आप जिस तरीके से मैं लगा रही हूँ इस तरीके से आप अपने स्कैल्प में लगा लीजिए। फ्रेंड्स, इस रेमेडी की खास बात यह है कि इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। जब आप इसको यूज़ करेंगे तो आपको सिर्फ रिज़ल्ट और रिज़ल्ट ही मिलेगा। आपके बाल बहुत तेज़ी से बढ़ने लगेंगे। आपके जो बाल बहुत ज़्यादा पतले हो रहे हैं तो ये आपके पतले बालों को रोकेगा, मतलब आपके बालों को ज़्यादा पतला नहीं होने देगा, आपके बालों को जो है जड़ों से मजबूत बनाएगा। आप इसको 30 मिनट रखिए सिर्फ और उसके बाद माइल्ड शैम्पू से जो है हेयर वॉश कर दीजिए। और जब आपके बाल सूख जाएंगे तो आपके बाल काफ़ी सिल्की, सॉफ्ट, शाइनी, मैनेजेबल आपको दिखना शुरू हो जाएंगे। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेमेडी जो है यूज़फुल लगी होगी। अगर इसके बारे में आपको कुछ पूछना है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं इसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे वीडियो के लेटेस्ट नोटिफिकेशन पहुँचे आपको सबसे पहले और आप मेरी वीडियो को देख पाएँ। और फ्रेंड्स, इस रेमेडी को वीक में एक ही बार लगाना है और 20 से 30 मिनट लगाए जब भी आपको हेयर वॉश करना हो। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।